एक हवाई जहाज के लिए UPA ने 540 करोड रुपए दिया, 520 करोड रुपए, 526 रुपए का एक हवाई जहाज अभी सुप्रीम कोड की जज्मेंट आए कि रफाल में कोई भी फिनेंशल इर्रेगुलरिटी नहीं है, कोई घपला नहीं है उसके और रहुल जी आपने जो महावल बनाया हुआ है मीडिया के साथ में, मतलब आप दगो जब सुप्रीम कोड ने 2G के कोलिग के लाइसेंस कैंसल किये थे, उसके बाद भी मीडिया बताती है कि है सुनिय मनमोहन क्लीन है, और सुप्रीम कोड ने का रफाल में कोई भी घप पहली बात तो 126 नहीं, आई एफ को 2500 प्लेंस की ज़ुरत थी, दाइसो क्यों हुआ कि रहुल जी कि 1963 से 2013 तक 1200 में खरीदे, उसमें से 840 क्रैश हो गया, 170 पाइलेट मरे, तो ज़ुरत थी प्लेंस की, 2014 में एक एंटनी बोलते हैं कि हम पे पैसे नहीं रफाल खरीदने के लिए, और कैसे होता, 2010 में मुम्मी के लिए अगस्ता वेस्टलेंट के चौपर जो खरीदने थे, 3600 करोड के, उसमें 5 रफाल आ जाते हैं आपके, तो यह ना कि मुम्मी कोड़ना ज़्यादा जरूरी है आए एक के पाइलेट्स मरें, बासेट पाइलेट्स मरें आपके टन्यूर में, अब याद आ रही है आपको नैशनल सेक्यूरिटी, और यह क्या अर्ग्यूमेंट है कि सिफ 36 प्लेन्स खरीदे, 126 क्यो नहीं, अगर कम प्लेन खरीदना गलत है, तो आपने तो 0 खरीदे, त आपने तो बहुती बड़ी गलती करी फिर, राहूल जी कम प्लेन खरीदना स्कैम नहीं होता है, जादा खरीदना स्कैम होता है, आपको याद देला हूं, नवंबर 2003, एर इंडिया बोर्ड की मीट में उन्होंने बोला कि हमें 28 प्लेन्स चेही है, 2004 में आपकी सरकार आई, अगस 2004 में प्रफुल पटेल गए, उन्होंने का हम तो में 28 नहीं, 68 प्लेन्स खरीदवाएंगे, फाल्तू प्लेन्स खरीदवा दिये 40,000 क्रोड का लून लिया, डेट एर इंडिया पे, इंट्रेस्ट कॉस्ट 35 क्रोड पर साल की, 5 रफाल आते पर साल, अब तक तो 50 आ के लोग ना वो मरते, ना एर इंडिया के ड्धे में जाती, तो ज्यादा खरीदना स्क्याम होता है, और 126 यार आप और करना चाहते थे, एस दिल्ली मेट्रो 400 किलोमेटर चाहिए, फेजम में 65 किलोमेटर बनाई, फेजम में बाकी 100, तो फर्स्ट फेजम में 36 प्लेंस आग कैसे को नहीं बनवा रहे हो, अरे 2012 में जो डील थी डसॉल्ट के साथ, इसी बात तूटी आपकी, आपने का रफाल हैल बनाएगा, पर उसकी क्वालिटी की जिम्मेदार ही डसॉल्ट लेगा, डसॉल्ट ने हाथ खड़ी कर दिये, कि यह प्लेन अगर हैल बना रहा तो हम ज आप रफाल के ओडर हैल को तब दो जब वो प्रेजंट ऑडर बुग पूरी कर पा रहा हो, बीस तेजस के ओडर हैं, दस दे पाएं, मैं नहीं बोल रहा आपके खड़गे जी नहीं बोला, आपकी पार्टी के पार्लेमेंट में, 61 जैगवार जेट जो हैं, उनका अपग्रेड छे साल टीले हो गया, सुखोई जो हैं, वो पेंडिंग है, तो आगे बोस तो तबलो, ओडर तो तबलो, जो पहले वाले पूरे हो जाएं आपसे, और ये क्या अर्गिमेंट है कि अगर पब्लिक सेक्टर कंपनी है, तो प्रा एर्पोर्ट एक्स्प्रेस लाएने काम, रिलाइंस को, पांचजा करोड का, तब याद नहीं आपको DMRC की, बॉम्बे मेट्रो आपकी जो थी अंदेरी से घाट को पर, साड़े चाहजा करोड का, 69% रिलाइंस इंफ्रा का स्टेक था, तब भूल गे था आप MMRDA को, ये दि आपने, तब याद नहीं आए, नहीं ची आई कि, आप जब कॉंट्रेक्ट्स वगराद दो, तो वो तो पीपीप मॉडल है, पब्लिक प्राइवेट पार्टनेशित, और मोदी ने ऑफसेट में आट सो पचास करोड काम उसको दे दिया, तो वो स्कैम हो गया, और आपके ल डाल दिया क्या, और ये तो फिर भी कॉंट्रेक्ट्स हैं, जो सारे लोन मिले, अने लंबानी को, रिलाइंस नेवल पे आपका नौजा करोड का लोन, किसकी सरकार में मिला, रिलाइंस इंट्रा पे ग्याराइजा करोड का लोन, सब पीएश्यू बैंक्स ने दियें, किसकी सरकार में, ये क्या अर्ग्यूमेंट है कि पॉब्लिक सेक्टर यूनिट है तो प्राइविट काम नहीं कर सकती, मतलब सूनिय जी तो गूमे आ, रिलाइंस के प्राइविट जेट्स में, अगस्ता के प्राइविट चौपर में, और आई-एफ के जवान चलें हैल के बनवे सरकारी स्कूल में, आपको अपने ले तो सब कुछ प्राइविट चाहिए, दुनिया सरकारी पे चले, ये जो थौट प्रोसेस है कि यार पब्लिक सेक्टर, इस रीक्स ओफ कॉम्मिनिजम, मुझे आद एक किसा, चाचा नहरू गए थे जी आडी टाटा के पास, टाटा एर इंडिया, वहने सोच कॉम्मिनिस्त है, कि सारे बिजनसमें चोर है, तो यू पीपल लव मनी, यू जस एट अर्निंग इट, आपका जीव दो चंदे पे चल रहा है, तो आपको धंदे से दिक्कत है, जो धंदा करते हैं, वो चोर हैं, और आप संतो सारे जलोगा, और आप क भाइकार ने, रापायल हवाई-जाहाश 700 करोर करेए प्रती हवाई-जाहाश के लिए यू पीएं ने 500 करोर रूपए दिया था, 520 करोर रूपए एक हवाई-जाहाश के लिए, यू पीए ने – 526 रुपए का हवाई yさい कर दो, 525 तो यह मेरे और कर, दो आप 526 पर एक रफाल अगर आ रहा है अरे हजार उपर तो का जुकतली हो गई है अब 526 में रफाल खरीद रहे हो और कुछ भी आफ फिकर फ्लोट करे जा रहे हैं कहां से आ रहे हैं अंबरे 1200 करोड पूरी जो रफाल डील हुई है 2016 में उसकी कॉस्त है 7.87 बिलियन यूरो उसमें से था किया रफाल को हिंदुस्तान के सब से कस्टमाइज करेंगे उसकी कॉस्त है 1.8 बिलियन यूरो फिर था किया हम दो मेंटेनेंस और ओवरॉल कैपैस्टी बनाएंगे फैसिलिटीज बनाएंगे लेंज के लिए उसकी कॉस्त है 1.8 बिलियन यूरो मेंटेनेंस और ओवरॉल फैसिलिटी जो कि मिग्स में नहीं थी जिसकर में क्राइच हो रहा हुए फिर वेपन से आपके 710 मिलियन यूरो के फिर आपका परफॉर्मेंस बेस लोज और रफाल की कॉस्त आती है 36 वह आती है 3.28 बिलियन यूरो तो आपकी एक अनलोलिट रफाल की कॉस्त आई 3.28 विलियन यूरो जो उस समय की करणसी कंवर्जन के साब से आपकी बढ़ती है 670 क्रोड आपको 2014 में बोल रहे हो कि हमें उफर ता 120 मिलियन डॉलर्स का रफाल का जो पढ़ता है 740 करोड का तो आप मुझे बताओ कि 670 करोड में जो खरीदा है रफाल वो सस्ता है या आपके पर जो ओफर ता 746 वाला वो सस्ता है और आप अगर कह रहे हो कि 746 इस लेस देन इस चीपर देन 670 तो तो है हमें मैथ्स वापिस से पढ़ने पड़ेगी मतलब बहुती दुरभाग्य की बात है कि नहरुजी ने देश में आइटी बन वाए है यहां पढ़के लोग गूगल की सीओ बन गे माइक्रोसॉफ्ट की सीओ बन गे और उनके खुद के परिवार के बच्चे उनक को बेसिक युनिट्री मेथड नहीं समझा रहा है बेसिक घटा जोड में उन कहां प्रहे हैं और आप कुछ भी फिकर फ्लोट कर दो आप साथ सो बोल दो आट सो बोल दो सोले सो बोल मीडिया कुश्चन नहीं करेगी बिकुस उनके मूं में तो आपने हड़ी डाली हुई है पदम श्री की बर्खा को राजदीप कोविन और दुआ को दोजार आठ में चेकर कुप्ता के मूं में तो आपने बून लेसी डाल दिया पदम भूशन नहीं देदिया उसको तो मीडिया तो कुश्चन नहीं करेगी आपको पर देख रहुल जी मैं मानता हूँ कि मूदी न को मैनेज करने के लिए पर रफाल पहली डील हूई जिसमें कोई मिडल मैन ही नहीं है तो आपकी कुंठा जायज है तो मूदी नहीं गलती तो करी है बही जब रफाल खरी दे तो आपकी माताजी के चरनों में जाते नारियल फोड़ते उनको जो रेस्पेक्ट पे करनी थी वो करते को आतराचीन आपको गोध में खिलाया तो डसॉल्ट के सीओ को बूलते कि आपको एक दिन गोध में खिलाये तो जो डिफेंस डील की इंदुस्तान में परमपरा थी मूदी को वो रिच्वल्स वालो करने चाहिए नहीं करें तलती है पर स्कैम नहीं है पर आपका म पर मेनेजमेंट इतना अच्छा है आप जो चाहें बिलीव करा दो देश को पर फिर भी आपको लगता है कि 36 प्लेंस क्यों 126 क्यों नहीं तो और प्लेंस खरी सकते हैं राहूल जी में तरीका बताता हूं आपकी पार्टी की MP रहे लगडपत्ती राजागोपाल विजयवा पैसे में भई 36 कि 66 तो पहुंचे हैं अपन करो शुरुआत